हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, जय माता दी, जय श्री श्याम। कैसे हो दोस्तों? आप सभी आशा करता हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। प्रार्थना करूँगा ईश्वर से कि आपको हमेशा खुश रखें। तो आज की वीडियो में हम आपसे बात करेंगे कि आपकी कौन सी तीन इच्छा है जो अगले कुछ घंटों में पूरी होने वाली है, आखिर क्या होने वाला है। अगले कुछ घंटों में शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस करें, साथ वीडियो को शेयर करना ना भूले। तो चलिए हर हर महादेव का नाम लेकर शुरुआत करते हैं। स्क्रीन पर आपको दो कछुआ दिखाई दे रहे होंगे, फर्स्ट पिंक कलर में, सेकंड स्काई ब्लू में। इन दोनों में से जो भी आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट करें, जो आपको अच्छा लग रहा हो, जो आपको पसंद आ रहा हो, उसे चूज कर ले। उसके बाद हम देखेंगे कि आपकी कौन से तीन इच्छा है जो अगले कुछ दोनों में पूरी होने वाली है। क्या कह रहे हैं Tarot card, आखिर क्या होने वाला है, किस तरह आपको दी जा रही है कुछ दोनों के लिए। चलिए शुरुआत करते हैं। फर्स्ट नंबर जिन्होंने भी चूज करा है उनके लिए देख लेते हैं उनकी कौन से तीन इच्छा पूरी होने वाली है। क्या कह रहे हैं ईश्वर, Tarot card क्या कह रहे हैं। देखिए, पुरानी सोच और अनुभव की वजह से आपको डर गा रहा है। सही मार्ग पर होने के बाद भी आप खुद पर विश्वास कम कर रहे हैं, जो कि सही नहीं है। नकारात्मक विचार भी बांट रहे हैं। पैसों से संबंधित जो जरूर है वह तनाव का कारण बन रही है। जब तक आप अपने काबिलियत पर विश्वास रखकर कम नहीं करेंगे तब तक आपको सफलता नहीं मिलेगी। तो सबसे पहले बात, आपको खुद पर विश्वास होना चाहिए। अपनी सोच को आपको पॉजिटिव करना है, मां से डर को पूरी तरह से हटा देना है। तब जाकर के आप जीवन में आगे बढ़ेंगे और लाइफ में बहुत कुछ आप करने वाले। पैसा बहुत लिखा। सबसे पहले अच्छा आपकी फाइनेंशियल कंडीशन को लेकर तो बहुत जल्दी आपके फाइनेंशियल कंडीशन सुधारने वाली है। काफी अच्छा मौका आपके जीवन में आने वाला है। दूसरी इच्छा जो आपकी पूरी होगी वह इच्छा आपके करियर से रिलेटेड है। करियर में आप कुछ पन चाहते हैं, कुछ करना चाहते हैं। जी फील्ड में आपका परोस एंड प्रोसेस फिलहाल चल रही है, आप जी तैयारी कर रहे हैं जिसमें आप बहुत ज्यादा इंटरेस्ट ले रहे हैं, उसे फील्ड से रिलेटेड बहुत बड़ी गुड न्यूज आपको अगले कुछ दोनों में मिलने वाली है। आपको करियर के लिए प्लेटफॉर्म मिलने वाला है और कहानी ना कहानी, ये प्लेटफॉर्म आपकी लाइफ को पूरी तरह से कर देगा और बहुत जल्दी जीवन में आप आगे बढ़ेंगे। थर्ड जो इच्छा आपके पूरे होने वाली है वो आपके पर्सनल लाइफ से रिलेटेड हो सकती है। एक फीलिंग ए रही है जो बता रही है कि पर्सनल लाइफ से रिलेटेड कोई व्यक्ति है जो आपके जीवन में आने वाला है। वो काफी कुछ टेंशन आपके दूर होने वाले हैं और काफी कुछ क्रिएट होने वाला है आपके जीवन में। तो ज्यादा टेंशन ना ले, हमेशा लाइफ में आगे बढ़ाने की कोशिश करें और जो होता अच्छे खेल होता है। बस इन चीजों पर आप ध्यान दें।
देखिए, जीवन में अगर सकारात्मक अनुभव है, उसके बाद भी आपको निराशा क्यों हो रही है, यह आपको जानना होगा। अगर पॉजिटिव है, आप खुद पॉजिटिव फील कर रहे हैं, पॉजिटिव एक्सपीरियंस काफी आपको है, लेकिन उसके बाद भी आप परेशान हो रहे हैं, तो आखिर क्यों ये जानी। लोगों के लिए कभी भी मां में गलत विचार ना रखें, कठोर विचार ना रखें, सबसे प्रेम भावना से बात करें। सबसे पहले तो आपको अपने जो शब्द है उनको विनम्र बनाना, उनको मीठा करना होगा। मतलब अपनी वाणी में आपको मिठास लानी होगी। जब तक आप अपने वाणी पर कंट्रोल नहीं करेंगे तब तक आप पॉजिटिव नहीं हो सकते हो। जब तक आपके मां में कठोर वचन रहेंगे, आपके आज चेहरे के हाव भाव कठोर रहेंगे, लोगों से बातचीत करने का तरीका कठोर रहेगा, तब तक आप पॉजिटिव नहीं हो सकते और तब तक आपके मां में शांति नहीं हो पी। अगर आप चाहते हैं कि जीवन में कुछ करें, लाइफ में कुछ बहुत अच्छा हो, कभी कोई टेंशन ना हो, आप अपने सारे इच्छाएं पूरी कर लें, सारी सफलताएं आपको मिले, तो उसके लिए आपको मां में लोगों के लिए कठोर विचार प्यार नहीं रखना है और अच्छे से अपने वाणी में मिठास मिलने हुए। एक दोहा आपने सुना होगा कि ऐसी वाणी बोलिए जो मां का आप कोई औरण को शीतल करें, आंखों शीतल हो, मतलब हम दूसरों को तो ठंडाई पहुंचने। इसका मतलब होता है कि दूसरों के मां को तो हम शांत रख रहे हैं, दूसरों का मां तो हम जीत रहे हैं, कि साथ में हमें खुद भी अच्छा लगता है। अगर हम किसी से अच्छे से बात करते हैं, अगर आपने कुछ अच्छा कर देखिए, सपोज आपने कुछ दान कर या किसी की मदद कर रही है, तो आपको दिल से पॉजिटिव फीलिंग आती, आपको बहुत अच्छा फूल होता है। आप अगर किसी की हेल्प कर रहे हैं तो आपको बहुत अच्छा फूल होगा। आप देखेंगे तो वो पॉजिटिव जो रहती है चीज, वो आपको एक एनर्जी, आपके शरीर में एनर्जी उत्पन्न करती है, जो कि बहुत जरूरी है। दूसरों के लिए क्रोध आपकी तकलीफ का कारण बनेगा। लोगों का आपके जीवन में क्या महत्व है, इस बात को ठीक से जानना आपके लिए जरूरी है, तभी आप सही बटन पर आप ध्यान दे पाएंगे और यही आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। नौकरी में तो बहुत जल्दी आपको प्रगति मिलने वाली है, बहुत आसानी से मिलने वाली है और बहुत जल्दी पैसा भी आपके पास आने वाला, बहुत जल्दी फाइनेंशियल कंडीशन भी सुधारने वाली है। लेकिन फिलहाल जरूरी है तो माँ की शांति जो आपको नहीं मिल पाते, तो माँ की शांति अपने के लिए आपको हमेशा पॉजिटिव रहना होगा, पॉजिटिव सोचना होगा और जीवन में कभी कोई ऐसा कार्य नहीं करना है तो बहुत अच्छे कार्य आपके जीवन में हो सकते हैं। लेकिन फिलहाल आपको कंसंट्रेशन बनाना होगा। हर एक व्यक्ति के साथ दूरियां आपके स्वभाव के कारण बांट रही है, इस बात को समझे और अपने स्वभाव को सुधारने की कोशिश करें। कुछ बातें मां के विरुद्ध हो रही हैं जिससे आपको चिड़चिड़ापन भी फेल हो रहा है, लेकिन आपके क्रोध से कोई व्यक्ति दुखी ना हो, इस बात का ध्यान रखें। जो लोग आपके करीब हैं कि जरूर को समझना की कोशिश करें, अपने अंदर कुछ बदलाव करें।
थोड़ा सा चेंज ना है, थोड़ा सा पॉजिटिव हो या गुस्से पर कंट्रोल कर, अपने जिद्द पर कंट्रोल करें। लोगों को समझना की कोशिश भी आपको करनी चाहिए। सेकंड नंबर की बात करें, जिन्होंने भी सेकंड नंबर चूज करा है तो आपके लिए देख लेते हैं अगले कुछ दिनों में कौन सी आपकी इच्छाएँ पूरी होने वाली है। तो अगले कुछ दिनों में जिससे व्यक्ति को आप चाहते हैं, जिसको आप पसंद करते हैं, जिसके बिना आप रह नहीं सकते, उनके साथ आपका थोड़ा सा अभी हो सकता है कि तनाव चल रहा हो, टेंशन चल रहा हूं, लेकिन अगले कुछ दोनों में सोल्ड आउट हो जाएगा और काफी करीब आ सकते हैं। आप एक दूसरे को काफी अच्छा माहौल क्रिएट होगा। हो सकता आपकी लव मैरिज हो, लेकिन फिलहाल प्रॉब्लम ए रही है परिवार वालों को लेकर, जो कि टेंशन का कारण बन रही है। तो कहानी ना कहानी दोनों में से एक के पलटने के असर भी नजर आ रहे हैं। हो सकता है कोई पीछे है जाए, तो संभावना तो बहुत कम है यह रिश्ता आगे बढ़, लेकिन फिर भी अगर दोनों अड़ रहे तो यह रिश्ता काफी लॉन्ग टर्म तक चलेगा, फिर लॉन्ग टाइम तक चलेगा। लेकिन अगर दोनों में से एक भी बीच से है गया तो फिर उसके संभावना बहुत कम है। इसलिए हमेशा कोशिश करते रहे कि अगर किसी का साथ निभा रहे हैं तो हमेशा डेट रहना है, पीछे नहीं हटाना, क्योंकि किसी की जिंदगी का सवाल है। सपोज अगर आप किसी से वादा कर रहे हैं, किसी से प्रॉमिस कर रहा है, कर रहे हैं, तो वो उसे चीज को सही मान रहा है। अब ये ना सोच कि वो प्रॉमिस, वो वादा वही तक है, वो उसके मन में मतलब पूरी तरह से फिक्स हो चुका, वो समझ रहा है कि बस इसके अलावा कुछ नहीं है, इसमें जो बोला वही सही है। भले आप अपनी बात से पलट जाए, लेकिन वो चीज उसके दिमाग में हमेशा घूमती रहेगी। तो किसी से वादा करने से पहले थोड़ा सोच। और ये चीज है जो कुछ दोनों में आपके साथ ग्रेट होने वाली है। हो सकता है इससे रिलेटेड कुछ गुड न्यूज आपको मिल जाए, तो वो आपके मन के जो सवाल है उनके जवाब भी आपको मिल जाएँगे। सेकंड नंबर की अगर हम बात करें तो सेकंड नंबर का कछुआ काफी अच्छा इंटरेस्टिंग मोमेंट्स लेकर के आ रहा है आपके लिए। तो बहुत थोड़ा टेंशन या घबराने की जरूर नहीं। सेकंड नंबर जिन्होंने चूज करा है उनके लिए जो गुड न्यूज है वो यही है कि आपके करियर में बहुत बड़ा खतरनाक बावल होने वाला है। यानी कि बावल से मतलब है बहुत जल्दी इंटरेस्टिंग न्यूज आपको मिलने वाली अपने करियर, जहां आप कोशिश कर रहे थे, जहां प्रैक्टिस कर रहे थे, जहां आपकी थॉट चल रही थी कि मुझे इस फील्ड में जाना है, कुछ इतिहास आपको ए रहे थे, वहां आप सक्सेस होने वाले हैं, वहां आप आगे बढ़ाने वाले हैं। बस रिस्क लेने से घबराए नहीं, जो भी इतिहास ए रहे हैं उसके अच्छे बुरे पहलू को समझे, अनुभवी से सलाह ले, चर्चा करें, उसके बाद उसे फील्ड में आप आगे बढ़ाने की कोशिश करें। तो अपने पेरेंट्स की तरफ से, आपके एजुकेशन सेक्टर की तरफ से ही कुछ ऐसी न्यूज़ आपको मिलने वाली है जो आपको दिल खुश कर देंगे।
अगले कुछ दोनों में तो टेंशन फ्री है, इंतजार था वो होने वाली है। काफी जल्दी आपके परिवार में बहुत माहौल क्रिएट होने वाला है। बहुत जल्दी जीवन में आप आगे बढ़ाने वाले हैं और टेंशन ना ले, जितना हो सके टेंशन फ्री रहेंगे तो काफी अच्छा क्रिएट हो सकता। आपके लिए परेशानी खड़ी कर रहा है, टेंशन क्रिएट करवा रहा है, जो कि सही नहीं है, तो थोड़ा सा इस बात का भी आप ध्यान रखें कि अपने स्वभाव पर आप नियंत्रण रखें, विनम्र बनाए रखें अपने स्वभाव को, ताकि आगे चल करके आपको कोई दिक्कत ना आए। जीवन को जितना आप समझ सको उतना आपके लिए अच्छा है और उतना आपको आगे बढ़ने का प्रयास करना चाहिए। फिलहाल समय को समझने की कोशिश करें। जिस दिन आप समय को समझ गए, उस दिन समय आपकी वैल्यू को समझ जाएगा और उस दिन आपके जीवन में आपको असली मजा आएगा। जी हां, बहुत खास और महत्वपूर्ण है यह समय। देखिए, जो लोग श्रेष्ठ होते हैं, जो अपनी स्वतंत्रता के साथ अपने कर्तव्यों को भी समझते हैं, वह हमेशा सफल होते हैं। जब तक हमें गलती करने की फ्रीडम नहीं मिलती, तब तक फ्रीडम होने का कोई अर्थ ही नहीं है। जब तक हम ठोकर नहीं खाएंगे, तब तक हमारी फ्रीडम का क्या सेंस है? बताइए, हमें फ्रीडम होना पड़ेगा, तभी हम जीवन में।